हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेक्नाहॉलिक लाइफ मैं हूं सन्य मिश्रा और आज इस वीडियो में हम रिव्यू और रॉक्स करेंगे ट्रूक फिट प्रो इन एर 2WS बर्ट्स को यह 13 mm के मैसिव ओड्यू ड्रैवर के साथ आते हैं और 24 आज का म्यूजिक प्लेबेक टाइम भी क्लेम करते हैं इन में आपको Bluetooth 5.0 मिलेगा और इनका प्राइज है सिर्फ 999 रुपीज तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो पसंद आए तो डोंट फोगेट तो सब्सक्राब टू आज चैनल सो विदाओट वेस्टिंग मस्टाइम लेट्स गेट स्टाटेड़ सो हेर्स बॉक्स फ्रंट में हमें ट्रूक की ब्रेंडिंग और मॉडल नमबर देखने को मिल जाता है साइड और बैक पे की फीचर मैंशन हैं जैसे 500 इमेच केस बैटरी एंड डीप बेस तो चलिए हमें इन बॉक्स कर लेते हैं बॉक्स में सबसे पहले हमें एक टाइप सी चारजिंग केबल मिल जाती है एंसम यूजर मैनुल्स तो लेट्स टेक दी फिट प्रो आउट एंड हेव अ क्लोजर लोग प्रूक फिट प्रो का केस मैट रबरी फिनिश में आता है जिसकी फील अच्छी है इसमें आपको ये स्लिंग देखने को मिल जाएगा जो इसको होल्ड करने में कॉन्फिनेंस देता है बात करें बिल्ड कॉल्टी की तो केस का आउटसर मेटेर तो ठीक ठाक है मगर इनको खोलते ही थोड़ा प्लासिक वाली फील आ जाती है और बात करो इयर बड्स की बिल्ड कॉल्टी की तो मुझे ये कुछ खास पसंद नहीं आई बड्स तो बहुत ही हाट प्लासिक के हैं और इनके एजिस बहुत शाप हैं जो कि एक फिनिश प्रोड़क्ट जैसी फिल नहीं देते और सेम कहाने इनकी एर टिप्स की भी है इसके साउंड गिल्ड के चारो तरफ का जो एरिया है वो भी काफी शाप है अगर आप अपने एर्स में जबरदसीं को फिट करने की कोशिश करें तो काफी दर जहलना पड़ सकता है और अगर फिट आ भी गए तो लॉंग आस के बाद थोड़ा सा एर्पेन तो आपको सैना ही पड़ेगा चार्जिंग के लिए इसमें आपको टाइप सी बॉर्ट मिल जाता है जिसके साथ ही चार्जिंग लाइट इंडिकेटर है इसके केस की 500 इमेज की बैटरी फुल चार्ज पे अल्मोस 24 आस का म्यूजिक लेट टाइम क्लेम करती है हमारे तेस में हमें फुल वॉल्यूम पे अल्मोस 19-19.5 आस की बैटरी लाइफ मिली जो इनकी रेंज के हिसाब से काफी अच्छी है केस में आपको 4 LED लाइट इंडिकेटर मिल जाते हैं हर लाइट 25 पसंट बैटरी को रिप्रेजेंट करती है बड्स पे भी आपको चार्जिंग और पेरिंग लाइट इंडिकेटर मिल जाता है True Fit Pro Quick Charge Feature के साथ आते हैं जिसमें ये 15 मिनिट के चार्ज पे एक आर तक का प्लेवेक टाइम दे सकते हैं इनको पेर और अनपेर करना बहुत ही असान है केस से निकालते ही आपके डिवाइस से कनेक्ट हो जाते हैं और वापिस प्लेस करते ही डिसकनेक्ट मगर यहां भी इनमें एक प्रॉब्लम है केस में चार्जिंग मोड पे भी ये कभी कभार आपके डिवाइस से डिसकनेक्ट नहीं होते आप देख सकते हैं ये अभी भी कनेक्टेड है इन्हें मैनुली लॉंग प्रेस करके ओफ करना पड़ चुका है काफी बार अब बात कर लेते हैं कंट्रोल्स की सबसे पहली बात इन पे आपको टच कंट्रोल्स नहीं मिलते इन पे बटन्स दिये हुए हैं जो काफी रिस्पॉंसिव है सिंगर प्रेस तु प्लें पॉस्टी म्यूजिक अब बात करें इनकी फिट की तो रबर या सौफ प्लास्टिक ना होने की वज़े से ये एर्स में फिट तो रहते हैं मगर हलका सा भी एर्स के आसपास मुव्मेंट करें तो ये बड़ी असानी से निकल की गिर सकते हैं बात करें audio latency की तो इस पे हमें 210 से 240 मिली सेकंड की audio latency मिली जिस पे कोई भी गेम खेलना मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल है जब तक आपको किसी की footstep की आवाज आएगी वो आपको मार के भी चला गया होगा तो चलिए बात कर लेते हैं माइक कॉलिटी की इस समय जब वाज सुन रहे हैं वो ट्रूपिट प्रो के माइक से रिकॉर्ट हो रही है अब आपको माइक क्या क्या क्यों को लेकि को भी डाउट रह गया हो अब बात कर लेते हैं sound quality की इन में 30 mm का audio driver है जो अच्छा sound करता है overall package में जितनी दिक्कते हैं वो इसका sound थोड़ा balance करने की कोशिश करता है और ऐसा भी नहीं है जैसे बागी YouTube वीडियो मैंने देखी वो सीधे कह रहे हैं हम इसे recommend करते हैं इनका sound बहुत अच्छा है 13 mm के हिसाब से waste बहुत कम है यह बूरे sound बिल्कुल नहीं करते हैं मगर किसी भी branded headphones से नहीं compare नहीं किया जा सकता overall इस earbud को मैं 2.5 out of 5 की rating दूँगा जो भी number है सिर्फ sound और price की वज़े से हैं so that was all for this video hope आपको video पसंद आई हो don't forget to like, share and subscribe have a nice day